salman khan और rashmika mandana की शादी हुई लगभग तय। salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड Sonakshi Sinha ने दिया अपना बयान, rashmika mandana को लगाई जमकर फटकार। तो दोस्तों, पूरी खबर को विस्तार में जानने के लिए हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों, बता दें कि salman khan और rashmika mandana में नज़दीकियां काफ़ी बढ़ चुकी हैं। आए दिन दोनों की शादी को लेकर चर्चाएं हो रही है। ऐसा माना जा रहा है कि साउथ की एक्ट्रेस rashmika mandana salman khan से जल्द ही शादी करने वाली हैं, जिसके चलते salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड Sonakshi Sinha की तरफ से एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने rashmika mandana को जमकर फटकार लगाई है। वैसे बता दें कि Sonakshi Sinha भले ही salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड है, लेकिन वे अभी भी salman khan की एक अच्छी दोस्त हैं। फिलहाल तो सोनाक्षी ने ज़हीर इकबाल से सगाई कर अपना घर बसाने का फैसला लिया है। और वहीं अगर बात करें salman khan की, तो सलमान का नाम साउथ की एक्ट्रेस rashmika mandana के साथ जोड़ा जा रहा है, जिसके चलते Sonakshi Sinha ने अपना रिएक्शन दिया है। उन्होंने रिएक्शन देते हुए कहा कि सलमान मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मैं हमेशा उनका आदर करती हूँ। वे जब भी अपनी लाइफ में कोई फैसला लेते हैं, ऐसे ही नहीं लेते हैं, उसके पीछे ज़रूर कोई अच्छा कारण होता है। वे अगर शादी करने का फैसला करते हैं तो इसमें कोई गलत नहीं है। वे हमेशा से ही अपनी लाइफ को लेकर अच्छे ही फैसले लेते हैं। दुनिया चाहे कुछ भी कहे, लेकिन मैं हमेशा salman khan के साथ हूँ। तो दोस्तों, Sonakshi Sinha द्वारा दिए गए इस बयान से आप कितने सहमत हैं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।